मेरा मसीह आया उजडे हुए चमन में जैसे बहार लाया मेरा मसीह आया दिल का करार लाया जनते हैं यह दिसंबर वाला गाना हम कहें गा रहे हैं जैसे मा जो है बच्चे को नहीं जुन-जुना पकड़ा देती है सब हम लोग अभी दर्द पे है करोना से निकले हैं बारी शोरी है घर डुबे हुए है लेकिन आप खुश नहीं है कि मेरा मसीह आया दिल का करार लाया आज भी ये गाना उतना ही उत्सा वरधक है आज भी ये उतनी ही खुशी देता है जो दिसंबर के 25 को देता है इतनी मुसिबत आप बाहर आप देख रहे हैं चारो और देख रहे हैं पुरा गुरगपुर का हाल आपके घरों का हाल एक दर्द है दिल में लेकिन ये सब दर्द अपनी जगा है, हम इसलिए खुश हैं जरूर होगा वालता किया है जितना पूरा जरूर होगा सब कोई उच्डे पुरे चमन में जैसे पहादे लाया पोटो का चमन उजड़ा है, अभी एक पिसले हफ्ते घरों में पानी, सडक पर पानी हर जगा पानी उजड़ गया, चमन उजड़ गया प्रभू का धन्यवाद हो उसने ये नहीं कहा कि जब पानी खतम हो जाएगा तो आएंगे जब तुम्हारा उजड़ा बाग फिर से सवर जाएगा तो हम आएंगे उसने कहा उसी उजड़े हुए बाग में हम आएंगे कितना उजड़ेगा, कितना उजड़ेगा मेरे को तुम्हारा उजड़ा हुआ चमन रोक नहीं पाएगा कितनी भी बारिश हो, कितना भी तुम्हारा नुकसान हुआ हो मैं रहूंगा, संकट के समय मुझे पुकारो आप हैं आज पुकारने के लिए और कहिए प्रभु जी संकट भी है, मेरा चमन उजड़ा हुआ, आप ध्यान दीजिए उजड़े ये गाना कोई बहुत पैसा कर रहे उजड़े हुए आपकी दिल की ये पुकार है, उजड़े हुए चमन में चार ओर हाहकार मचा हुआ है, नौकरी नहीं है, आर्थिक तंगी है करोना का डर है, बच्चे स्कूल है, उजड़ा ही हुआ तो चमन है, पुरी दुनिया तो उजड़ गई आप बोलिये, बड़े-बड़े बिजनेसे बंद हो गए, काई जैसे ना ट्रेन चल रही है, ना बस चल रही है, सब मास लगा करके शकली हम लोग की उजड़ा हुआ चमन, एक तो यही चमन है जिसको हम लोग समारते हैं, सुबह उठकर के ये वो दुनिया का इसी के उपर लग गया, उजड़े हुए चमन में, प्रभु जी ये कब बहार आए ना आए मेरा प्रभु तो आ गया है, और अगर प्रभु हमारे साथ है, तो हमारा चमन कितना भी उजड़ा हुआ हो, आप है मेरे साथ प्रेश दो लॉड़ बोलेगा, नहीं मेरे घर में पानी नहीं अ ये कर्फ्यू लग रहा है, लोग डाउन हो रहा है, इससे अचूते नहीं है, मत सोचिए कि ये कहीं और हो रहा है, हमारे महले में हो रहा है, हमारे घरों में हो रहा है, तिसरी लहर आरी, चौती लहर, क्या आरा है, हम नहीं जानते हैं प्रभु जी, किसी और आप ये मत तुमिया की हला ठीक नहीं है बिल्कु अब जिस्तनों से मैं बात कर रहा हूं अरे भाया लग रहां की मेरे उपर सारा ग्रहर लगा हुआ सब लोग कही ना कही पीडी थे, कुछ ना कुछ हाथ से हो रहे हैं, इसलिए इसको गाईए और कहिए कि उजडे हुए चमन में, वाकई ये चमन दुनिया का चमन उजड गया है मितु, ताज महल लोग देखने जाते थे, एक आदमी नहीं जा रहा हूँ, एक टिकट नहीं बि में आ गया हूँ, वो एरपूर्ट, लोस एंजलेस का एरपूर्ट, जहां बताते हैं कि हर दस सेकेंड पर एक प्लेन जाता है और एक प्लेन उतरता है, मने गहमा, क्या कुम्ब का मेला होगा जो लोसेंड, एक आदमी वहाँ, दो आदमी वहाँ, ये दुका, अरी क्या हो ग गाट, अभी कुछ दिन पहले तो ये चहल पहल थी, उजड़ गया मितु, उजड़ के करोड़ों रुपए का उजड़ गया, बरबाद हो गया, चमन उजड़ गया, लेकिन प्रभू का धन्यवाद हो कि इसी उजड़े हुए चमन में, इसी डरना नहीं है मितु, मत डरिये डर प्रेशर होता है, प्रेशर, इस पंज पे जब आप प्रेशर डालिए तो वो कहीं न कहीं से फेकने लगता है, और घरों में आज प्रॉबलम हो रही है, इसको आपको डिल करना पड़ेगा, मैं हल्प करूँगा आपको प्रभू के बचन से, कि घर के प्रेशर को मत जाएंगे और आपका संबंद खराब हो जाएगा, वाइफ से, बेटे से, बेटी से, इस से, उस से, क्योंकि प्रेशर हो गया आपके उपर, और इस प्रेशर को एक मसीही जो हल पर हाथ रख करके पीछे देखता है, अब आपने हल पर हाथ रखा है, अब आपको आगे और उसकी वज़ए यह है, कि आपने रख तो दिया हाथ, आपको पता चला कि रहे आगे तो कठोर जमीन है, और आप मालू मैं न, हल, ट्रेक्टर नहीं, हल, हल चलाना असान नहीं है, अगर सामने की जमीन कड़ी हो जाए भाईया, या सामने की जमीन गिली हो जाए, चला करके आप देखिये ठक जाए, बैल नहीं ठकेंगे, आप ठक जाएए, क्योंकि आपको उसको होल्ड करके रखना है, और आज प्रभू ने हर एक की जिन्दगी में एक हल दिया है, अब आपने हाथ रख दिया है, चाहे गिली जमीन हो और चाहे सुखी जमीन हो, यू है तु प्ल है तो जाना है, कैसी भी जमीन है, हम उसको पकड़े रहेंगे, और एक बार आप चल करके देखिये, आपका प्रभू उसी जगह आ करके आपके हल पर दूसरा हाथ रखेगा, आप है मेरे साथ, मैं तुम्हें अनाथ नहीं छोड़ूंगा, देखो जगत के अंत लो, अभी जगत का अंत नहीं हुआ, शुरुआत भले ही हो गई है, अभी हुआ नहीं है, वो जगत के अंत लो, अभी तो अंत नहीं हुआ, वो तो वहां तक जाने को तैयार है, अभी तो शुरुआत है, उसने आपको और हमको छोड़ा रही, फिर से गाईएगा, मुझडे हुए चमन में जैसे वहार आया मेरा मसीही आया दिल का करार आया मुझडे हुए चमन को उसी उजड़ी हुई जगा को उसने बहार ला दिया लिखा है उसने अपना पहला ओठा जन्मा कपड़े में लपेट कर सोने की पलंग पर रख दिया चांदी की पलंग पर रख दिया कहां रखा मित्रो चर्नी में जहां पर गाय और बैल खाते अब इससे ज़्यादा उजाड नहीं होगा किसी मा के लिए कि अपने नव जाच शिशु को आप पेसे कितने आप कहेंगे नहीं भाई हम गोदी में रखेंगे हम उसमें नहीं रखेंगे हमारा येसु मसी चर्नी में रखा गया बित्रो मगर उसी चर्नी में मजूसी चले आए सोना मुर और लोबान लेके चले है लोगों ने सोचा कि उनलों ने सोचा ये तो महल में चढ़ाएंगे प्रभू ने कहा नहीं एक उजुड़ी हुई जगा है जहां कोई नहीं जाना चाहता है हमको नहीं ख्वाब देखना महल का ख्वाब नहीं देखना हेरोदेश रहें फिरॉन रहें उसके अंदर हमको तो चर्नी भी मिल जाएगी लेकिन मेरा येसु मसी होना चाहिए अगर मेरा येसु है तो उसी चर्नी के पास सोना भी आजाएगा मुर भी आजाएगा और लोबान भी आजाएगा अप है मेरे साथ मुझ की खा के चले आए बेजज़त हो के चले आए महल गए थे महल गए थे महल गए थे बेज़त हो करके चले आए अपने आप पर बड़ा भरोसा था उनको खुदा के कलाम पर भरोसा नहीं था कि मैंने इस चर्णी को ही महल से ज़्यादा महत्व दे दिया है सारी दुनिया महलों में भी इस चर्णी की ही बात होगी मैं आप को साहित करना चाहता हूँ किस उजड़ी हुई चीज की बात कर रहे है रो रहे है आप प्रेशराइज हो रहे है ये ठीक नहीं है वो ठीक नहीं बिल्कुश सही बात है वो चर्णी कोई सोने की चर्णी नहीं थी वो चर्णी कोई चांदी की चर्णी नहीं थी वो चरनी वैसे ही वही चरनी थी जो जसमें चरते थे लेकिन यसू मसी उसके अंदर मौजूद था आज अपनी जिन्दगी की उस चरनी में यसू को ग्रेहन कर लीजे अभी तक वो चरनी किसी लायक नहीं थी अभी गाये और बैल खाते थे कोई गाय और बैल के लिए सोना रूपा और नहीं चढ़ाता है लेकिन आज जब उस चर्नी के अंदर ये सू आ गए तो वो चर्नी चर्नी नहीं वो उधार का स्रोत हो गया हर लव्ज बाईबिल का एक नूफ़ते शिफा है एक एक बिंदू एक एक मात्रा जो बाईबल में है उसके कलाम में है वो शिफा देती है एक एक बिंदू आपको चैप्टर पर चैप्टर पढ़ने की दरुवत नहीं है एक प्रामिस को अपने हाथ में ले लीजे एक प्रामिस आपके लिए काफी है हमें सब कोई थूए चमन में जैसे बहा दिलाया मेरा मसीही आया दिल का करार दाया दिल का करार दाया खुदावद हमें इतनी खुशी हो रही है आज लाल समंदर था तभी तो दो भाग हुआ खुदावद बिना असंभाव के संभाव आप करते ही नहीं जब हमारे लिए चीजे असंभाव हो जाती हैं परिस्तितियां असंभाव हो जाती हैं आप उसको संभाव करते हैं प्रभू जी आज हमारी उन आखों को खोलिएगा जब गेजी की आखों को खोला और उसने देखा कि जो सेना आसमान में है वो उनसे कहीं ज्यादा है जो जमीन पर थी आज खुदावद हमें ये समझाईएगा कि आज डरने की दरुवत नहीं है आज बड़े हियाओ के साथ आगे बढ़ने के दरुआ इश्य मसीह के पईत्र नाम समागते हैं आमीन आमीन मेरा मसीही आया दिल का खरार लाया मेरा मसीही आया दिल का खरार लाया पुझडे हुए चमन में जैसे बहार लाया मेरा मसीही आया दिल का खरार लाया उसे का करम भी होगा तक्दीर भी बनेगी उसका करम भी होगा तक्दीर भी बनेगी अब रा नगम के मारे मन्सिल तुझे मिनेगी अब रा नगम के मारे मन्सिल तुझे मिनेगी उजडे हुए चमन में जैसे बहार लाया उजडे हुए चमन में जैसे बहार लाया मेरा मसी ही आया दिल का करार दाया दुपियों को सुख मिलेगा हर जर्द दूप्र होगा वादा किया है जिन्त ना पूरा जरूर होगा वादा किया है जिन्त ना पूरा जरूर होगा तो जिड़े हुए जमन में कैसे बहार लाया जिड़े हुए जमन में कैसे बहार लाया मेरा मसी ही आया दिल का करार लाया दिल का करार लाया दिल का करार लाया दिल का करार लाया दिल का दगर लाया दिल का का दो जर जर कमसे दर लाया दिल कि तका दान